आप सभी को नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। आज मैं आप सभी को माँ दुर्गा के नौ रूपों के बारे में बताने जा रही हूँ। माता के नौ रूपों में सबसे पहले माँ शैलपुत्री का वर्णन होता है। देवी पार्वती को शैलपुत्री इसलिए कहा जाता है क्योंकि शैल का शाब्दिक अर्थ पर्वत होता है और पर्वतराज हिमालय के घर में पुत्री के रूप में जन्म लेने के कारण माता को शैलपुत्री कहा गया है। दूसरा रूप माता का ब्रह्मचारिणी का है। ब्रह्म का अर्थ तपस्या यानी कि कठोर तपस्या माना गया है। भगवान शिव को पाने के लिए माता पार्वती ने वर्षों तक कठोर तप किया था, इसीलिए माता को ब्रह्मचारिणी भी कहा गया है। तीसरा रूप माता का चंद्रघंटा का है। माता के मस्तक पर अर्ध चंद्र के आकार का तिलक विराजमान है, इसीलिए इनको चंद्रघंटा के नाम से भी जाना जाता है। चौथा रूप माता का कुष्मांडा का है। देवी में ब्रह्मांड को उत्पन्न करने की शक्ति व्याप्त है, इसीलिए माता रानी को कुष्मांडा के नाम से भी जाना जाता है। पांचवा रूप माता का स्कंद माता का है। माँ पार्वती कार्तिकेय की माँ है और कार्तिकेय का एक नाम स्कंद भी है, इसीलिए माँ दुर्गा को स्कंद माता भी कहा गया है। छठा रूप माता का कात्यायनी का है। जब महिषासुर का अत्याचार पृथ्वी पर बहुत ज़्यादा बढ़ गया, तब भगवान ब्रह्मा, विष्णु और महेश तीनों ने अपने अपने तेज का अंश देकर महिषासुर के विनाश के लिए एक देवी को उत्पन्न किया था और इस देवी की सर्वप्रथम पूजा महर्षि कात्यायन ने किया था, इसीलिए इन्हें कात्यायन का रूप नाम दिया गया है। सातवां रूप माता का कालरात्रि का है। माँ भगवती के सातवें रूप को कालरात्रि इसलिए कहा गया है क्योंकि काल का अर्थ होता है संकट। माता में सभी प्रकार के संकट को खत्म करने की शक्ति होने के कारण माता के सातवें रूप को कालरात्रि कहा गया है। माता के इस रूप का पूजन करने से सभी प्रकार के संकटों का नाश हो जाता है। आठवां रूप माता का महागौरी का है। कहा जाता है कि जब माता ने भगवान शिव को पाने के लिए कठोर तप किया था, तब उनका शरीर काला पड़ गया था। जब भगवान शिव उनके तप से प्रसन्न हुए और उन्हें पत्नी के रूप में स्वीकार किया, तब भोलेनाथ ने उनके शरीर को पवित्र गंगाजल से धोया था। उसके बाद माता का शरीर अत्यंत कांतिमान और गौर वर्ण का हो गया। माता के इसी रूप को महागौरी कहा गया है।
नौवां रूप माता का सिद्धिदात्री का है। नवम रूप माता का सिद्धिदात्री इसलिए है क्योंकि वे अपने भक्तों को सर्व सिद्धियां प्रदान इस दिन करती हैं, इसीलिए नवम रूप को सिद्धिदात्री कहा गया है। आशा है आप सबों को माता के इन नवों रूपों का वर्णन बहुत अच्छा लगा होगा। प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें।